हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। गुजरात इंडस्ट्रीज पावर कंपनी लिमिटेड की तरफ से भारतीय विद्या भवन GIPCL में vacancy आई है टीचर्स की। बिना परीक्षा बिना फीस के आप यहाँ आवेदन कर पाएंगे। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की vacancy है, प्राइमरी टीचर्स की है, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स की, साथ में ऑफिस असिस्टेंट और लैब असिस्टेंट की vacancy है। काफ़ी अच्छी salary तो रहती ही है, इसके साथ में फ्री एजुकेशन चिल्ड्रंस के लिए और Accomodation, रहने की सुविधा भी जो है फ्री में दी जाएगी। तो चलिए देख लेते हैं कैसे आवेदन करना रहेगा, बाकी सारा प्रोसीजर जो है वो समझेंगे। ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, Gujarat industries power company limited. तो सूरत में जो है लिग्नाइट पावर प्लांट है और इनके जो है स्कूल्स भी चल रहे हैं। तो स्कूल्स की जो vacancy है जिसके लिए यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन है और बायोडाटा फॉर्मेट है सेकंड नंबर पर, ठीक है। ये जो है वो बायोडाटा फॉर्म है जिसे आपको लेना है। कैसे फिल करना है, मेल करना है या फिर पोस्ट करना है, ये नोटिफिकेशन में चेक कर लेते हैं। भारतीय विद्या भवन GIPCL academy और सूरत कहाँ है, गुजरात में है। गुजरात की vacancy है। सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल नया विज्ञापन 24 अप्रैल 2024 का। तो सबसे पहले पीजीटी केमिस्ट्री में एक पोस्ट है, क्वालिफिकेशन मास्टर डिग्री 50% मार्क्स के साथ में, बीएड चाहिए और 3 साल का जो है एक्सपीरियंस भी जो है पीजीटी के टीचर्स के लिए मांग रहे हैं। सीनियर सेकेंडरी में 3 साल का अनुभव इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ाने का, और एनसीईआरटी बुक्स जो है वो आपको आनी चाहिए जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। पीजीटी यानी इलेवन ट्वेल्थ को आप पढ़ाएंगे एनसीईआरटी बुक्स। पीजीटी मैथमेटिक्स में एक पोस्ट है, मास्टर डिग्री 50% के मार्क्स के साथ में, बीएड और 3 साल का अनुभव। ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स में मैथमेटिक्स की एक पोस्ट है जिसमें स्नातक बैचलर डिग्री मैथमेटिक्स में होना चाहिए और ग्रेजुएशन में आपने ये दो सब्जेक्ट फिजिक्स, केमिस्ट्री या electronic, computer science and statistics, इनमें से कोई दो सब्जेक्ट पढ़े हों, रेगुलर जो है वो आप रहे हो, रेगुलर स्टूडेंट आप रहे हो और 50% मार्क्स में बीएड चाहिए। इसमें भी 3 साल का अनुभव जो है वो सेकेंडरी सेक्शन को पढ़ाने का आपके पास होना चाहिए इंग्लिश मीडियम स्कूल से। टीजीटी के लिए जो है सीटेट paper 2 आपका क्वालिफाई होना जरूरी है, या फिर state government will be preferred. जो गुजरात में, गुजरात टेट है वो आपका क्वालिफाई है तो ऐसे कैंडिडेट को आगे रखेंगे। पीआरटी मैथमेटिक्स में 2 पोस्ट हैं, ट्वेल्थ आपकी होनी चाहिए 50% मार्क्स के साथ में, या बीएससी आपने 50 प्रतिशत मार्क्स के साथ में की है, मैथमेटिक्स आपने जो है एक अच्छे सब्जेक्ट के रूप में, मेजर सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा है, बीएड आपकी होनी चाहिए, पीआरटी के लिए भी जो है बीएड मांग रहे हैं और साथ में अनुभव, यानी आप फ्रेशर बिल्कुल भी एलिजिबल नहीं है, जिनके पास कोई अनुभव नहीं है वो अप्लाई नहीं कर पाएँगे। सी टेट paper वन आपका क्वालिफाई होना चाहिए या फिर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा जो टेट करवाया जाता है वो हो। कंप्यूटर के लिए बीसीए या बीटेक, बीएससी या एमएससी कंप्यूटर साइंस है इंग्लिश मीडियम में। पहली बात तो इंग्लिश मीडियम के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सेकंड बात यह है कि आपके पास जो है वो अनुभव तीन साल का जरूरी है। तो पीआरटी कंप्यूटर में जो है एक पोस्ट है, इसमें भी तीन साल का अनुभव। ऑफिस असिस्टेंट में एक पोस्ट है, बीकॉम वाले अप्लाई कर सकते हैं, पचास प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए, रेगुलर आपने पढ़ाई की हो, यानी प्राइवेट आप ना पढ़े हो, रेगुलर, और एक या दो साल का अनुभव। लैब असिस्टेंट की एक पोस्ट है, ट्वेल्थ या बीएससी डिग्री, ट्वेल्थ के साथ में BSc degree, regular university with science and computer की नॉलेज होनी चाहिए और एक या दो साल का आपके पास अनुभव होना चाहिए, स्कूल लैब में, में आपने कहीं काम किया हो। इंग्लिश मांग रहे हैं, कंप्यूटर की नॉलेज भी मांग रहे हैं। तो इतनी ज़्यादा जो है यहाँ पर क्वालिफिकेशन के साथ में अनुभव आपका मांगा ही जा रहा है, इंग्लिश मीडियम में आप पढ़े होने चाहिए। तो इसमें जो है salary काफी अच्छी आपको देंगे। साथ में जो है free education for two children in our school, free accommodation, medical की सुविधा भी रहेगी, food भी रहेगा, food भी रहेगा, ठीक है। और अब देख लेते हैं कैसे अप्लाई करना है। नोट में लिखा है incomplete application qualification and resume is not going to entertain. तो बिल्कुल पूरा भरना है एप्लीकेशन फॉर्म, जो बायोडाटा दिया है इसको पूरा भरेंगे, कुछ भी नहीं छोड़ना है, क्योंकि अनुभव मांग रहे हैं तो बिल्कुल जो अनुभव है आपके पास वो जरूर इसमें लिखेंगे और साथ में डॉक्यूमेंट भी जो है अटैच्ड करना है। पोस्ट करना है या ईमेल करना है, आप एप्लीकेशन फॉर्म पोस्ट भी कर सकते हैं और ईमेल भी कर सकते हैं, ठीक है। एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में resume, self attested copies of आपकी मार्कशीट, डिग्री, सर्टिफिकेट और पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ दस दिन के अंदर आप लोगों को भेज देना है, तीन पांच दो हजार चौबीस date तक। ये एड्रेस है, यदि आप पोस्ट से भेजेंगे तो ये एड्रेस है, यदि आप ईमेल करेंगे तो ईमेल एड्रेस नीचे है B V B G I P C L at the rate Yahoo dot com. Newspaper में भी जो है ये पब्लिश हुआ था, लेकिन मैंने आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर ही दिखाया है।
न्यूज़पेपर में बस इतना ही बताया था, सब्जेक्ट, कितनी पोस्ट हैं। पोस्ट आप देख लें, पीआरटी में दो पोस्ट है मैथमेटिक्स में, बाकी सभी में एक एक पोस्ट है, ठीक है। और ऑफिशियल वेबसाइट पर मैंने आपको सारी बता ही दी है सारी बातें, कैसे अप्लाई करना है। एज बिल्कुल भी नहीं बताई है, यानी एज का कोई मैटर नहीं है। क्वालिफिकेशन के साथ में अनुभव आपके पास होना चाहिए, इंग्लिश मीडियम में आप पढ़े हों, एनसीईआरटी बुक जो है आपको पढ़ानी होगी। तो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जो भी अप्लाई करेंगे सबसे पहले यही पेज ओपन होगा, जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करेंगे तो ये पेज आ जाएगा। नोटिफिकेशन पढ़ लेंगे, यहाँ पर जो है पीडीएफ फाइल है, इसे डाउनलोड करके, और बायोडाटा फॉर्मेट जो है आपको यहाँ से लेना है, ठीक है, इस पर क्लिक करके। तो काफी अच्छी vacancy है और इसमें जो है सुविधाएं भी बहुत हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.